Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है।
आज हम जानकारी देंगे आपको रेडियोलॉजिस्ट के बारे में, तो बने रहें चैनल को चैनल में और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपनी राय जरूर दें।
चलिए इस वीडियो में आपको मिलेगा पूरी जानकारी। आज के समय में सभी छात्र एक कोर्स ऐसे कोर्स का चुनाव करना चाहते हैं जिसमें वे एक अच्छा भविष्य बना सकें। साइंस से बारहवीं करने के बाद छात्रों के बीच इंजीनियरिंग और डॉक्टर करना सबसे लोकप्रिय विकल्प है, लेकिन सभी छात्र एमबीबीएस नहीं कर पाते हैं। इनके अलावा भी ऐसे कई करियर विकल्प हैं जिसमें आप अच्छा करियर बना सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको बारहवीं के बाद रेडियोलॉजिस्ट कैसे बने ये हम बताएंगे। कौन होते हैं रेडियोलॉजिस्ट? radiology दिलचस्प चिकित्सा पाठ्यक्रमों में से एक है। एक रेडियोग्राफर मरीज की सही बीमारी का पता लगाने के लिए एक्सरे की मदद से मरीजों की radiography तैयार करता है। एक्सरे के अलावा रेडियोग्राफर सीटी स्कैन, अल्ट्रासाउंड और एमआरआई भी करता है। radiography को बीमारियों का पता लगाने के उद्देश्य से मानव शरीर के आंतरिक और छिपे हुए हिस्सों की फोटो लेने के विज्ञान के रूप में उपयोग किया जा सकता है। हम अब आपको बताएंगे दूसरी जानकारी। बने रहेंगे चैनल पर। कहाँ से आपको प्राप्त करने होंगे डिग्री। साइंस के से बारहवीं करने के बाद एक रेडियोलॉजिस्ट बनने के लिए आप radiology में bachelor of science, BSc radiology में मास्टर ऑफ साइंस, एमएससी भी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, इसके साथ साथ आप radiology में डिप्लोमा और सर्टिफिकेट भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप विभिन्न प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। इसके साथ ही आप आगे चलकर पीएचडी भी कर सकते हैं। क्या है इसका स्कोप? radiography के क्षेत्र में करियर और नौकरी के अवसर बहुत अधिक है। हाल ही में रेडियोग्राफरों की मांग काफ़ी अधिक हो गई है। टेक्नोलॉजी में विकास के कारण radiology में करियर के अवसर अधिक हो गए हैं। radiography करके आप radiology तकनीशियन, radiology सहायक, radiology technologist, radiographer, radiology nurse, ultrasound technician, diagnostic medical sonographer, MRI technician, CT scan technologist आदि पद पर काम कर सकते हैं। आप इन इन कॉलेजों में प्रवेश कर सकते हैं। किसी भी क्षेत्र में अच्छा करियर बनाने के लिए अच्छे कॉलेज में प्रवेश लेना जरूरी है। अच्छे कॉलेजों में AIIMS Delhi, Christian medical college, CMC Vellore, Kasturba चिकित्सा college, KMC Mumbai, Madras medical college, MMC Chennai, King George चिकित्सा विश्वविद्यालय, केजीएमयू लखनऊ शामिल है। वीडियो कैसी लगी चैनल पर को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener.